नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो I am sure आपने सुना होगा हाल ही में यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा दिल्ली की MCD को लेकर एक नया कानून यहाँ पे पेश किया गया है। उस पर्टिकुलर कानून के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कहा है कि दिल्ली में जो फंक्शन करने वाली तीन एमसीडीज हैं, उन तीनों एमसीडीज को हम लोग कंबाइन करने वाले हैं, यानी कि उनको हम लोग एक सिंगल MCD में कन्वर्ट करने वाले हैं। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला जो बिल है इसको लोकसभा में हाल ही में पेश भी करवाया गया था। Bill to unify the three Delhi civic bodies in Lok Sabha tomorrow. ये वाली खबर उनतीस मार्च की है और ये वाला जो बिल है दोस्तों इसको बेसिकली लोकसभा में पेश किया गया था थर्टीएथ ऑफ मार्च को। इसी के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि सबसे पहले तो दिल्ली की MCD का इतिहास क्या था, किस तरीके से ये तीन एमसीडीज बनने में आई थी and what are the main reasons जिसके चलते सेंट्रल गवर्नमेंट इस MCD के बिल को यहां पे पेश कर रही है, what are the main reasons जिसके चलते वो इन तीनों एमसीडीज को यहां पे कंबाइन कर रही है। ऑल्सो इसका इंपैक्ट क्या होगा दिल्ली के ऊपर, उसको भी समझा जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Also Unacademy आपके लिए कई सारे शानदार ऑफर्स लेकर आया है, जिसमें अगर आप एनरोल करना चाहते हैं यूजिंग द कोड ANIUPSC तो आपको काफी अच्छे डिस्काउंट्स मिल जाएंगे और साथ ही में आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और बीस किताबें भी आपको पहुंचाई जाएंगी। राइट, तो सबसे पहले MCD के ब्रीफ से इतिहास को समझ लेते हैं। MCD दोस्तों इसको स्थापित किया गया था सात अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठावन को by the Delhi municipal corporation act of nineteen fifty seven. उस टाइम पर दिल्ली में कुल मिला के जो है वो नौ डिस्ट्रिक्ट्स हुआ करती थी। उस नौ डिस्ट्रिक्ट्स में से एट डिस्ट्रिक्ट्स को गवर्न करने का जो दारोमदार था वो दिल्ली की MCD यानी कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली को दिया गया था। आज के टाइम पे आपको मालूम होगा दिल्ली में कुल मिला के इलेवन डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं और उस टाइम पर ये दिल्ली के लगभग तेरह सौ सत्तानवे स्क्वायर किलोमीटर एरिया की देखरेख कर रही थी। आपको बता दूं कि जिस टाइम पे इसकी स्थापना हुई थी it was among the largest municipal bodies in the world. It was only second to Tokyo का जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन था वो काफी बड़ा माना जाता था और उसके बाद दूसरे नंबर पर दिल्ली का आता था because it was providing civic services to so many population people. और साथ ही में यहां पर जो आपकी केवल आबादी की ही बात नहीं, जो यहां पे एरिया कवरेज था वो भी इसका काफी बड़ा माना जा रहा था। अब क्या हुआ कि धीरे धीरे दिल्ली बढ़ती गई, वहां की आबादी बढ़ती गई। तो दो हज़ार बारह की बात है, उस टाइम पे आपको ध्यान होगा, उस टाइम पे जो सरकार थी तो उन्होंने यहां पर एक नया बिल पास किया। ये वाला जो नया बिल उनके द्वारा पेश किया गया था तो MCD ऑफ दिल्ली जो है it was split into three smaller municipal corporations. उस टाइम पर जो तीन अलग अलग म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बनकर आई थी उसमें नंबर वन पर थी नॉर्थ Delhi Municipal Corporation यानी कि एनडीएमसी, नंबर टू पे बनकर आई थी साउथ Delhi Municipal Corporation और नंबर थ्री पे बनकर आई थी ईस्ट Delhi Municipal Corporation. इसमें जो एनडीएमसी और एसडीएमसी थी इनके अंदर जो म्युनिसिपल वार्ड्स थे दोनों के अंदर बराबरी के एक सौ चार वार्ड्स आपको देखने को मिलते थे और जो ईडीएमसी थी इसमें आपको चौसठ वार्ड देखने को मिल जाते थे, यानी कि दो सौ आठ प्लस सिक्सटी फोर यानी कि टोटल नंबर जो आपको देखने को मिला दो सौ बहत्तर म्युनिसिपल वार्ड्स का आपको नंबर यहां देखने को मिलता था।
उस टाइम पे गवर्नमेंट ने ये ट्राइफर्केशन इसलिए करी थी बिकॉज अगर आप छोटी म्युनिसिपैलिटीज को बनाएंगे तो इसका उनका जो बेसिकली अपेक्षा थी इस चीज से वो ये था कि जो पब्लिक सर्विस डिलीवरी है वो और इंप्रूव हो जाएगी, we will be providing more efficient civil services to the public. और ये चीज चलती रही। उसके बाद हम लोग डायरेक्टली जंप करते हैं 10 साल के बाद, यानी कि जो नया बिल अब पेश किया जा रहा है 2022 में। अब इसमें क्या था, Delhi Municipal Corporation का जो अमेंडमेंट बिल 2022 है इसको लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया था 25 मार्च को और इसको जो है दोबारा पेश किया गया थर्टीएथ मार्च को। डीएमसी का जो बिल था इसमें इन्होंने क्या कहा, नंबर 1 पॉइंट वो ये था कि we are seeking to merge the three municipal corporations NDMC, SDMC, EDMC of Delhi into one. तो पहला पॉइंट तो ये था। दूसरा पॉइंट इन्होंने ये भी कहा कि जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो इस मर्ज्ड म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में वो 250 से ज्यादा नहीं होंगी, यानी कि यहां पे मैंने आपको बताया 272 सीटें थी, लेकिन जो आने वाला जो बिल है ये कह रहा है कि इसमें आपकी जो सीटें हैं 250 से ज्यादा नहीं हो सकती हैं। नाउ इस बिल को पेश करने के पीछे भी ऑब्वियसली कुछ ना कुछ टारगेट होगा, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहां पे अपने बेसिकली ऑब्जेक्टिव्स को लिस्ट डाउन किया। उन्होंने कहा कि जो ट्राइफर्केशन यहां पे हो रही, हो रखी थी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली की, it was uneven in terms of territorial divisions at revenue generating potential, यानी कि जो यहां पे रेवेन्यू जनरेट हो रहा था वो कम था और जो टेरिटरी की डिवीजन थी वो भी आपने सही से नहीं करी हुई थी। बल्कि उन्होंने ये भी यहां पे पॉइंट रेस किया कि there was a huge gap in the resource available to the corporations compare to their obligations, यानी कि जितने उनके पास संसाधन उपलब्ध थे, ठीक है, और जितनी उनकी यहां पे जिम्मेवारियां थी उसमें भी आपने सिनर्जी मेंटेन नहीं करी हुई थी। इन सभी के सभी चीजों के चलते जो फाइनेंशियल डिफिकल्टीज थी वो काफी बढ़ चुकी थी तीनों की तीनों कॉर्पोरेशंस की, leaving them incapacitated to make timely payment of salaries and retirement benefits to their employees. हालांकि ये बात दो राय इसमें कुछ नहीं है कि बिल्कुल सही बात है कि दिल्ली MCD से कई बार हमें इस तरह की चीजें सुनने को मिलती हैं कि वो अपने जो एम्प्लॉइज हैं उनकी सैलरीज और उनके रिटायरमेंट बेनिफिट्स भी उनको टाइम से नहीं दे पा रही है। बल्कि यहां पर प्रॉब्लम्स इतनी बढ़ चुकी थी कि because of these things MCD के एम्प्लॉइज कई बार उन्होंने यहां पर धरना प्रदर्शन भी किया था। आप यहां पे देख सकते हैं ये वाली खबर फरवरी 8 2022 की है। The delay in the payments of salaries and retirement benefits have resulted in frequent strikes by the municipal employees of Delhi. और ये चीज ऐसी है जिसका जो रिकॉग्निशन है, जिसका जो एक्नॉलेजमेंट है, ये दिल्ली की सरकार के द्वारा भी यहां पर किया गया था। नाउ इसीलिए उन्होंने कहा कि हम लोग एक सिंगल इंटीग्रेटेड और वेल इक्विप्ड एनडीएमसी लेकर आएंगे, जिससे कि हमारा जो मैकेनिज्म काफी रोबस्ट हो जाएगा और साथ ही में हमारी जो प्लानिंग और यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज है ये भी काफी इंप्रूव हो जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि इससे पारदर्शिता आएगी, ट्रांसपेरेंसी बेहतर होगी, गवर्नेंस बेहतर होगा and more efficient delivery of civic service for the people भी आपको देखने को मिलेगा। नाउ ये था छोटा सा कानून जो कि इनके द्वारा पेश किया गया था। अब इसके इफेक्ट क्या-क्या होंगे दिल्ली सरकार के ऊपर, उसको भी समझ लेते हैं। नंबर 1 इफेक्ट यहां पे कहा जा रहा है कि जो दिल्ली म्युनिसिपल बॉडी की इलेक्शंस है वो यहां पे डिले हो जाएंगी। नंबर 2 इन्होंने कहा कि there will be reduction in the power of Delhi state government. किस तरीके से उसको समझ लेते हैं। नंबर 1 की बात करते हैं, दिल्ली म्युनिसिपल बॉडीज की जो इलेक्शन थी दोस्तों, ये होने वाली थी मिड अप्रैल में, यानी कि आज से 15 दिन के बाद ये वाली इलेक्शन होने वाली थी। लेकिन क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट इलेक्शन कमीशन को यहां पे चिट्ठी लिखी कि हम लोग इन तीनों बॉडीज को मर्ज करने वाले हैं, तो आप लोग जो हैं इस MCD के चुनावों को फिलहाल के लिए डिले कर दीजिए। स्टेट इलेक्शन कमीशन ने उनकी सुन ली और इलेक्शन को यहां पे डिले करवा दिया। इसके चलते ऑब्वियसली जो राज्य की सरकार थी उन्होंने यहां पे काफी ज्यादा इसकी आलोचना करी। उन्होंने कहा कि forcing the EC to cancel the elections is unprecedented, unconstitutional and bad for the democracy. बल्कि इसमें जो नई दिक्कत है वो ये भी है कि जो ये पोस्टपोनमेंट है ये असल में कोई छोटी मोटी पोस्टपोनमेंट नहीं बल्कि काफी बड़ी पोस्टपोनमेंट बन जाएगी। क्यों? बिकॉज जो नया वाला बिल है वो कहता है कि टोटल सीट्स अब जो हो सकती हैं वो केवल 250 हो सकती हैं और पहले जो सीट्स थी वो 272 थी, यानी कि अब पूरा का पूरा जो डीलिमिटेशन एक्सरसाइज है उसको दोबारा से कंडक्ट करवाना पड़ेगा, जिसमें कि लगभग आप सोच के चलिए कि 6 महीने लग सकते हैं। नाउ इसके चलते अगर ऐसा होता है तो MCD के इलेक्शंस जो कि पहले होने वाले थे अप्रैल में, ये स्वाभाविक सी बात है कि काफी ज्यादा यहां पे डिले हो सकते हैं। सो, पहला प्रभाव तो आपको ये देखने को मिलेगा जो कि दिल्ली म्युनिसिपल बॉडी के इलेक्शंस अब डिले हो सकती हैं। सेकंड अगर हम प्रभाव की बात करें तो उसमें कुछ सब पॉइंटर्स आते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पे फंड्स की दिक्कत आती है, स्पेशल ऑफिसर के यहाँ पे पॉइंट आता है और कुछ और प्रोविजन भी आते हैं जिनके बारे में हम लोग बात करेंगे। फंड्स के केस में क्या था कि पहले क्या था कि earlier the funds for the three corporations were released by the Delhi government under the basic tax assignment from the funds provided by the centre. तो पहले सेंट्रल गवर्नमेंट delhi government को पैसा देती थी, delhi government अकॉर्डिंगली अपनी एमसीडीज को उसके हिसाब से पैसा दे रही थी। लेकिन अब जो नया वाला कानून है उसमें उन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा है the bill proposes to keep out the Delhi government include funds by substituting the word government with the word central government, यानी कि अब जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट सीधा इनको पैसा देगी। कहने का मतलब साफ है कि जो डीएमसी का जो नया अमेंडमेंट बिल पेश किया जा रहा है, it proposes to make the unified municipal agency dependent solely on the central government for funds, यानी कि अब State Government का इसमें कोई यहां पर रोल नहीं रहेगा, पूरा का पूरा जो पैसा है वो सीधा सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही डिसबर्स किया जाएगा। बाकी आप लोग खुद समझदार है कि इसका क्या इंपैक्ट यहां पे पड़ने वाला है। स्पेशल ऑफिसर की बात करें, the bill has a provision कि सेंट्रल गवर्नमेंट में if necessary appoint a person to be called as the special officer. इसके केस में क्या है, इन्होंने कहा है कि स्पेशल ऑफिसर जो है इसको जो पावर और फंक्शंस यहां पे दिए जाएंगे ये बेसिकली वो सारे पावर और फंक्शंस यहां पे करेगा जो कि इस बिल के आने के बाद बेसिकली इंक्लूड करवाए जाएंगे। इन्होंने बेसिकली ये कहा है कि जब तक इलेक्शंस नहीं होंगी सेंटर जो है यहां पर एक स्पेशल ऑफिसर को अपॉइंट करेगा जो कि पूरे के पूरे कामकाज को यहां पे संभालेगा कि इनकी फंक्शनिंग किस तरीके से होने वाली है। तो ये सेकंड पॉइंट यहाँ पे कहा गया है और ये स्पेशल ऑफिसर की अपॉइंटमेंट भी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही करवाई जाएगी। और इसके बाद कुछ और चीजें भी हैं जिसमें कि प्रपोज किया गया है, प्रस्ताव रखा गया है कि delhi government को इन चीजों में अब इंक्लूड नहीं किया जाएगा। For example demarcation of municipal zones, consultation in case of delimitation exercises for municipal wards, यानी कि डिलिमिटेशन के केस में अब delhi government का कोई रोल नहीं होगा। Providing recommendation and approval for building the bylaws. So कई सारी ऐसी चीजें हैं जिसमें कि अब delhi government को इंक्लूड नहीं किया जाएगा। नाउ ये यहां पे इंपैक्ट हमें देखने को मिला है। अब एक और फैक्ट मैं आपके सामने पेश कर दूं, और ये फैक्ट क्या है कि जो म्युनिसिपैलिटीज को लेके, जो भी यहां पे उनके संगठन को लेकर, उनके ऑर्गेनाइजेशन को लेकर या ऐसा मान लीजिए कि उनके कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा संविधान क्या कहता है कि इनका जो भी यहाँ पे पावर्स हैं they lie with the state governments in terms of article 243 P and 243 R of the constitution of India. और इसको अगर आप लोग पढ़ते हैं सातवीं अनुसूची के साथ, सेवेंथ शेड्यूल के साथ, entry 5 of state list, powers to constitute the municipal corporation is with the states. तो अब आप सोचेंगे कि यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट गलत कर रही है, लेकिन एक और साइड भी है इस कहानी की। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा कर रही है तो डेफिनेटली कुछ पावर्स के तहत ही कर रही होगी। As per Article 239 double K, any law passed by the Legislative Assembly of National Capital Territory of Delhi can be amended by the Parliament. आपको मालूम होगा कि 69th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत, जिसके तहत कई सारे स्पेशल स्टेटस दिए गए थे दिल्ली सरकार को, कई सारे नए अनुच्छेद हमारे संविधान में डाले गए थे, उसके तहत यह भी है कि कोई भी कानून जो कि दिल्ली की विधानसभा के द्वारा पास किया जाता है उसका संशोधन कल को पार्लियामेंट के द्वारा भी किया जा सकता है। तो इसी चीज का यहां पर पावर का इस्तेमाल करते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये अमेंडमेंट को किया गया है, लेकिन ये वाली चीज भी आपके संविधान में ही लिखी हुई है। तो एक चीज तो स्वाभाविक है कि यहां पर कुछ ना कुछ बड़े बदलाव तो आने वाले हैं, और वो बदलाव जो है हो सकता है कि कल को उसको स्टेट गवर्नमेंट जो भी दिल्ली की है वो वहां पर उसको दिल्ली हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट लेकर जाए, लेकिन डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ा कॉन्टेस्ट दोनों के बीच में देखने को मिलने वाला है आने वाले कुछ टाइम के अंदर। आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली दीजिएगा कि क्या आपको लगता है कि जो ये आने वाला बिल है ये दिल्ली की फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर सकता है, या फिर आपको लगता है कि ये जो पूरा का पूरा बिल है पॉलिटिकली मोटिवेटेड है and it will affect the federal relations between Delhi and centre. Please do not forget to comment below in the comment section. Thank you so much for watching this video. फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा दोस्तों, अगर आप लोग Unacademy से पढ़ना चाहते हैं तो ये वाले बैचेस आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसके साथ ही में आपके लिए Unacademy ये वाली एक डेडिकेटेड टेस्ट सीरीज लेकर आई है, जिसमें कि आपके पास ये 6 मंथ्स का और 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन पैक अवेलेबल करवाया जा रहा है, जिसमें कि आपको ये सारी की सारी फैसिलिटीज दी जाएंगी। इसमें अगर आपको एनरोल करना है तो please use the code ANIUPSC for enrolling in the same. इसके अलावा लास्ट माइल प्रोग्राम है, इसमें भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.